तो दोस्तों बाइनेंस तो आपने हर किसी ने इंस्टॉल कर रखा होगा अपने फ़ोन के बीच में, लेकिन क्या आपको पता भाई बाइनेंस आपको फ्री में 250 डॉलर तक दे रहा है। जी हाँ गाइज, दरअसल में बाइनेंस ने यहाँ पर सिक्स ईयर Anniversary अपनी सेलिब्रेट कर रहा है, क्योंकि बाइनेंस को छह साल हो चुके हैं यहाँ पे। अब वो उसके बिहाफ पे वो कुछ क्वेश्चंस पुट कर रहा है और क्या अगर आपने सही जवाब दे दिए तो आप जीत सकते हैं ढाई सौ डॉलर, यानी एक बीएनबी जिसकी लगभग कीमत आज के टाइम पे चल रही है दो सौ छियालीस डॉलर, मतलब ढाई सौ डॉलर के आसपास आप मान के चल सकते हो एक बीएनबी की कीमत। तो चलिए आपको कहां से ये क्वेश्चन जानने और इनके आंसर भी मैं ही आपको बताऊंगा। तो आंसर या तो पहले लिख लो आप भाई जिस वीडियो को पूरा देख के क्या कौन से क्वेश्चन का क्या आंसर है, और देखिए प्रोसीजर कैसे कैसे आपको फॉलो करना है, क्या करना है। सबसे पहले तो आपको होम पेज पे आ जाना है बाइनेंस के। ये वॉलेट्स है, यहाँ पर फ्यूचर्स है, ये ट्रेडिंग है, ये मार्केट और ये होम पेज है बाइनेंस का। होम पेज पे आने के बाद आपको यहाँ पर मोर पे क्लिक करना है। जैसे आप मोर पे क्लिक करोगे आपको नीचे चले जाना और नीचे यहाँ पर ऑप्शन दिखेगा गिफ्ट एंड कैंपेन। चाहो तो आप यहां पर भी क्लिक कर सकते हो, यहां पर ट्रेड का अर्न का ऑप्शन है और यहां पर गिफ्ट एंड कैंपेन पे भी क्लिक कर सकते हो, या फिर नीचे स्क्रॉल करोगे तब भी वो अपने आप ही खुल जाएंगे। तो गिफ्ट एंड कैंपेन पे क्लिक करने के बाद सबसे पहला ऑप्शन दे रखा है आपको binance turns 6, ठीक है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। अब बाइनेंस टर्न 6 का मतलब क्या है, celebrate six year of building together, ठीक है, मतलब जैसे मैंने आपको बताया भाई छह साल हो चुके हैं बाइनेंस को और छह साल की Anniversary सेलिब्रेट कर रहा है बाइनेंस, और उसके बिहाफ पे अब ये देखिए अवार्ड देख सकते हैं आप, एक लाख पचहत्तर हजार यूएस डॉलर्स का अवार्ड यहां पर रखा हुआ है, यानी एक बीएनबी हर किसी को मिलने वाला है। अब देखिए ये कैसे करना है, किस तरह से आप ले सकते हैं इसको बीएनबी को। तो जैसे आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहां पर लिखा है take your 6ya blockchain builder quiz to win one BNB, ठीक है, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे, अब ये मैं पहले खेल चुका हूं ऑलरेडी, मैंने सभी जवाब दे चुका हूं। आपको क्या डायरेक्टली क्वेश्चन दिखाएगा, लेकिन मेरे बारे में यहां पर पूछ रहा है प्ले अगेन सी रिजल्ट, तो मैं आपके एक बार दोबारा खेल के बता देता हूं। तो प्ले अगेन पे आपको क्लिक कर लेना है। अब यहां पर यह हमारे क्वेश्चन है वो आने स्टार्ट हो चुके हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है Dogecoin was released before Ethereum, तो इसका आंसर है यस, मतलब ट्रू इसका आंसर है। अब मैं आपको बता देता हूं ट्रू क्यों है, क्योंकि जो डोज कॉइन है वो दिसंबर 6 2013 में रिलीज किया गया था और जो हमारी इथेरियम Blockchain है वो 30 जुलाई 2015 में रिलीज की गई थी, तो इसके लिए इसका आंसर है ट्रू। जैसे आप क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली सेकंड क्वेश्चन आ जाएगा। अब सेकंड क्वेश्चन दे रखा है जो क्रिप्टो करेंसी है ये बीएनबी वो, वो नॉन फंगेबल है या फिर फंगेबल है, तो गाइस नॉन फंगेबल नहीं है, मतलब ये फॉल्स है। अब मैं आपको बता देता हूँ नॉन फंगेबल और फंगेबल का क्या मतलब होता है। फंगेबल का मतलब होता है जिसको हम एक्सचेंज कर सकते हैं किसी दूसरे टोकन से जो सेम टाइप का टोकन और जिसकी वैल्यू मतलब कीमत भी सेम हो। और नॉन फंगेबल का मतलब एनएफटी, आपने अक्सर सुना ही होगा एनएफटी जो एकदम यूनिक होती है और वो किसी से रिप्लेस नहीं की जा सकती। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन आता है मेटावर्स का। भाई जो मेटावर्स है वो उन्नीस सौ बानवे में नोवेल में यूज किया गया था या फिर नहीं किया गया, तो इसका आंसर है नहीं किया गया था, मतलब फॉल्स इसका आंसर है। फॉल्स पे आपको क्लिक कर देना है।
नेक्स्ट है बाइनेंस गेम से रिलेटेड, मतलब बाइनेंस व बोर्न थैंक्स टू गेम, क्योंकि अक्सर ये माना जाता है जो बाइनेंस है वो पोकर गेम से ही आई थी, तो हमारे यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा पोकर, ठीक है, आपको पोकर पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट यहाँ पर आता है बिटकॉइन हैविंग हैपन्स रफली एवरी, तो यहाँ पर आपको कर देना है फोर ईयर्स, हर चार साल बाद, ठीक है। नेक्स्ट आता है where was the first bitcoin ATM located, तो सबसे पहला जो बिटकॉइन का एटीएम था वो कनाडा के बीच में, यानी वैनकूवर कनाडा के बीच में लगाया गया था, और ये 29 अक्टूबर 2023 में कॉफी शॉप में लगाया गया था, तो आपको यहाँ पर कनाडा पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट बात ये आती है, आपने तो सुना ही होगा यार, जब बिटकॉइन स्टार्टिंग स्टार्टिंग में आए थे तब एक पीपल ने इसको परचेज आउट किया था और उन्होंने पिज्जा मंगाया था। और अगर बात करूं तो ये मई 22 2010 की बात है जब उन्होंने पिज्जा ऑर्डर किया था, जिस पिज्जे की कीमत थी इकतालीस डॉलर, और उस टाइम जो हमारे बिटकॉइन का प्राइस था वो था पॉइंट जीरो फोर डॉलर। तो अगर वो उसको पिज्जा नहीं मंगाता तो आज उसकी रफली कॉस्ट कितनी होती? तो गाइज आज की डेट में उस रफली कॉस्ट होती लगभग ओवर 200 मिलियन यूएस डॉलर की, तो इस पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन आता है इथेरियम ऑन से लोट टू, तो इथेरियम ऑन से लोट टू इसका आंसर है अब वीडियो गेम NERF, ठीक है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। नेक्स्ट आता है भाई सबसे पहले जो मेल थी वो सेंड की थी 2011 में, मतलब अप्रैल 23 2011 में तीन बज के चालीस मिनट पे, वो किसने की थी? तो ये की थी सातोशी नाकामोटो, जिसको हम बोलते हैं भाई बीटीसी के क्रिएटर है। उन्होंने मतलब बिटकॉइन जो क्रिएट किया था वो इन्हीं की ही पैदाइश थी, तो इन्होंने ही इसको क्रिएट किया था और इन्होंने सबसे पहले मेल सेंड की थी। तो यहाँ पर आएगा ना सातोशी नाकामोटो। लास्ट क्वेश्चन आता है भाई FOMO for the latest DeFi token, तो यहाँ पर ये जो आपको दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं फोमो से रिलेटेड, एक देर का आई वाई के एन वाई और एक देर का ए एम एम। पहले तो मैं इनके बारे में बता देता हूँ, जो आई आई वाई के एन वाई है ये होता है स्लैंग टर्म यहाँ पर यूज की गई है, और जो ए एम एम है ये एक ना डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज है, यानी डेक्स की टाइप है ये। तो इसके बीच में दोनों करेक्ट है, लेकिन हम फर्स्ट के साथ जाएंगे। अब देखिए यहाँ पर मैंने आंसर दे दिए हैं, अब आंसर्स मेरे हो चुके हैं यहाँ पर सबमिट। नेक्स्ट आपको क्या काम करना है, यहाँ पर आ रहा है कीप शेयरिंग, शेयर नाउ पे क्लिक करके यहाँ से आपको कॉपी कर लेना और कॉपी करने के बाद आप जिस जिस पे सेंड करोगे मतलब शेयर करोगे तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करोगे तो आपका ही बेनिफिट है। नेक्स्ट आपको इस टिक पे क्लिक करना है और यहाँ पर टिक पे क्लिक करने के बाद बोलेगा भाई कमेंट नाउ, ये मैं ऑलरेडी कमेंट कर चुका हूँ। जैसे आप इधर क्लिक करोगे तो कमेंट नाउ पे कमेंट कर देना। आपको सिर्फ इतना सा काम करना और इतना सा काम करने के बाद गाइज आप वन बी एन बी बड़ी आसानी से जीत सकते हो यहाँ पे। और मैं बताता चलूं भाई जीतने की जो कंडीशन है वो 20 लोगों को ही मिलने वाली है, सिर्फ 20 एलिजिबल यूजर्स को। हो सकता है आपका तुक्का लग जाए, देखो इसमें गया तो आपका कुछ नहीं ना, इसने पैसे लिए यहाँ पे, सिर्फ क्वेश्चंस के आंसर दिया आपने और आंसर मैंने बता दिए सारे के सारे आपको, तो गया आपका कुछ नहीं। आप चाहो तो बड़ी आसानी से उसको जीत सकते हो, प्राइज मनी को जीत सकते हो। तो होप सो वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और अपडेटिंग लगा होगा, और जो भी नई अपडेट निकल के सामने आएगी मैं आपके शेयर करता रहूंगा। लाइक जरूर करें और इसको ना शेयर करें ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास, ताकि ज्यादा से ज्यादा पीपल्स एक बी एन बी जीत सकें। Thank you guys.